दोस्तों ये कोई भी उसमें फर्टिलाइजर का आपको यूज नहीं करना है, ध्यान दें, पौधा मर भी सकता है। दोस्तों मौसमी लगाने के आज सारे राज आपको हम खोल के रखेंगे और बताएंगे दोस्तों कैसे मौसमी लगाते हैं, वो भी गमलों में, और भर भर के दोस्तों उसमें फ्लावर और फ्रूटिंग भी आता है। यहाँ तक कि एक आप लोगों की चाहत होती है कि गमलों में हम मौसमी का पौधा लगाएं, इसे नेक्स्ट जो वर्जन माल्टा आया है माल्टा का पौधा लगाएं, क्योंकि माल्टा में ज़्यादा फलन होती है और अपने पौधे से हम फ्रूट हार्वेस्ट करें। आप सबसे पहले आप देख सकते हैं, आप देखिए मैंने ये जो माल्टा का पौधा है, ये जो बारी वन स्वीट माल्टा पौधा हमने ये परचेज किया हुआ ऑनलाइन, देख सकते हैं। और इसकी इसमें देखिए इसमें फ्रूटिंग भी है, बहुत ही दोस्तों अच्छी तरीके से इसमें फ्रूट भी आया हुआ है। और इसका पौधा देखिए, पौधा दोस्तों बहुत हेल्दी है और पौधे की साइज भी आप देख सकते हैं ये बहुत ही बड़ा है। इसके बाद दोस्तों दूसरा भी मैंने किया है परचेज, आप ये देख सकते हैं, ये है वियतनाम माल्टा। दोस्तों ये जो दोनों है, दोनों माल्टा की ही वैरायटी है, ये बारी वन स्वीट माल्टा है और ये वियतनाम है। दोस्तों इसको आपको रिपोर्ट करके आपको हम दिखाएंगे पोटिंग मिक्स कैसे बनाते हैं, उसको भी बना के आपको दिखाएंगे। और यहाँ तक दोस्तों इसकी कैसे देखभाल करते हैं। दोस्तों ऑनलाइन की बात करें तो दोस्तों होता क्या है ना कि अपने लोकल नर्सरी से ये अलग-अलग जो न्यू न्यू वैरायटियाँ होती है वो जल्दी मिलती नहीं है, तो हमको ऑनलाइन का सहारा लेना पड़ता है। देखिए हम ऑनलाइन इसको मंगाए हैं और बहुत ही अच्छी तरीके से पौधा ही हमें डिलीवर हो गया है। मैं आपको बता दूँ कि अगर आपको इसकी ज़रूरत होगी तो मैंने एक नंबर दे दिया है, जाके वहाँ से आप संपर्क कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, क्योंकि उनके पास फ्रूट प्लांट की बहुत वैरायटी आती है। एक बार ज़रूर आप बात करिए, हाँ अपनी क्वेरी आप उनसे पूछ लीजिए, बाकी कोई दिक्कत होगा तो आप उनसे सॉल्व कर लीजिएगा। दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि जो माल्टा है ना और मौसमी, तो जो मौसमी और माल्टा दोनों एक ही चीज़ है, लेकिन बहुत लोग कंफ्यूज रहते हैं। दोस्तों मौसमी में क्या होता है कि मौसमी अगर हम लगाते हैं और माल्टा लगाते हैं, दोनों में बस फ़र्क यही है कि मौसमी में फलन कम होती है और माल्टा में फलन ज़्यादा होती है, बस फ़र्क यही है। माल्टा जो उसकी नेक्स्ट कह सकते हैं वैरायटी, एक या तो फिर देसी कह सकते हैं और एक को हाइब्रिड कह सकते हैं, क्योंकि माल्टा वाले वैरायटी में ज़्यादा फलन होती है। अब आपको बात करते हैं कि इसकी रिपोर्टिंग कैसे करते हैं। तो देखिए आप देख रहे हैं ना, रिपोर्टिंग करने के लिए सबसे पहली बात ये है कि एक चीज़ आप ध्यान दीजिए, जो पौधा आप परचेज करेंगे, ऑनलाइन परचेज करें या लोकल नर्सरी से करें परचेज, तो थोड़ा सा उसमें आपको ध्यान देना है। दोस्तों ग्राफ्ट वाला पौधा आप लेंगे तो बढ़िया रहेगा, एयर लेयरिंग वाला भी पौधा मिलता है उसको भी आप ले सकते हैं। तो इन दोनों पौधे को आप चयन करिए। उसके बाद वैरायटी है तो गमले में, गमले के लिए बहुत बेस्ट वैरायटी है। रामरंगन आता है, चाइनीज आता है, उसके बाद फिर वियतनाम आता है, उसके बाद बारी वन स्वीट माल्टा आता है। ये सब जो वैरायटी है गमले में उपयुक्त है, गमले में आप इसे लगा सकते हैं। देखिए हमने दोनों जो पौधा लिया है, दोनों पौधा में फ्रूट है। अगर आप भी अगर परचेज कर रहे हैं तो होता क्या है कि कभी-कभी इसका जो मेन समय होता है फ्रूटिंग का ना, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून होता है। इस टाइम जो चल रहा है ये अक्टूबर चल रहा महीना, अक्टूबर के महीने में आपको फ्रूटिंग ना देखने को मिले। लेकिन दोस्तों होता क्या है ना, इसमें जब फ्रूट आते हैं ना तो ये बहुत लंबे समय तक इसमें फ्रूट टिकते हैं।
इसलिए दोस्तों हमें ये फ्रूट वाला पौधा मिल गया है। तो पहचान आपको यही करना है कि अगर फ्लावरिंग और फ्रूटिंग वाला पौधा मिल जाए तो आपके लिए बिल्कुल बेस्ट है। उसका जब पौधा आप लेके आ जाते हैं तो लेके आने के बाद करना क्या है, कैसे इसको लगाते हैं, होता है क्या है ना दोस्तों, फ्लावरिंग प्लांट अगर उसका स्ट्रांग पोटिंग आप नहीं तैयार करते हैं ना तो ग्रो तो करता है, लेकिन जो आपकी चाहत है फ्रूट लेना, फ्रूट नहीं ले पाते हैं। तो आइए आपको बता दें कि इसका पोटिंग मिक्स कैसे पहले बनाते हैं और उसके बाद दोस्तों एक आपको बताएंगे सीक्रेट। आप ध्यान से वीडियो को देखते रहिए, अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल सब्सक्राइब भी आप जरूर करें। अगर देख रहे हैं फेसबुक पेज तो फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर दिया करें। आइए आपको बता दें कि इसकी पोटिंग मिक्स कैसे बनाते हैं। तो देख रहे हैं पोटिंग मिक्स बनाने के लिए हमने क्या ले रखा है। अगर आप ध्यान से देखिए तो देखिए हम मिट्टी ले रखे हैं और मिट्टी में दोस्तों आप जानते ही हैं बागीचे की मिट्टी साफ़ सुथरी होनी चाहिए, क्लीन होनी चाहिए और बहुत ज़्यादा दोस्तों ये नम मिट्टी नहीं होनी चाहिए। देखिए इस तरीके की मिट्टी ले लीजिए। मिट्टी कितना आपको लेना है दोस्तों, दो तरीके से आपको बता रहे हैं। कुछ लोग दोस्तों छत पे गार्डनिंग करते हैं ना, तो छत के लिए दोस्तों होता क्या ना कि थोड़ी सी मिट्टी हल्की लेते हैं तो बढ़िया रहता है। तो हम आपको बता रहे हैं छत के लिए नोट कर लीजिए, छत पे मौसमी का पौधा लगाने के लिए गमले में उसके लिए मिट्टी आप नोट कर सकते हैं। तीस परसेंट आप ले लीजिए मिट्टी, उसके बाद तीस परसेंट आप ले लीजिए कंपोस्ट। दोस्तों कंपोस्ट में अगर आपके पास लीफ कंपोस्ट, Vermicompost, सड़ी गोबर खाद है तो तीनों को ten percent, ten percent, ten percent maintain कर लीजिए और डाल दीजिए। उसके बाद ट्वेंटी परसेंट ले लीजिए कोकोपीट और उसके बाद ट्वेंटी परसेंट दोस्तों आप ले लीजिए बजरी हो, जिसे रेत कहते हैं, बजरी कहते हैं, ये ले लीजिए। दोस्तों ये मिला के आप इसको डाल सकते हैं। हाँ, कोकोपीट की जगह अगर आपके पास ये मिल जाता है, ये देख रहे हैं जो ये धान की भूसी आता है, इसको ले सकते हैं। ये भी दोस्तों बहुत ही बेहतरीन ये काम करता है कोकोपीट की जगह। तो ये चारों मिला के आप ये डाल सकते हैं। जो छत पे लगाते हैं गमले में पौधा, उनके लिए ये पोटिंग मिक्स है। अब जो हम पोटिंग मिक्स हम बना रहे हैं उसमें दोस्तों थोड़ी सी क्या है कि हम देखिए हम मिट्टी ले रखे हैं चालीस परसेंट, देखिए ध्यान से, और ले रखे हैं चालीस परसेंट। और इसमें हमको करना क्या है कि इसमें आप नोट कर लीजिए। देखिए हम कोकोपीट डाल दिए हैं और कोकोपीट के साथ इसमें दोस्तों हल्का सा हमने मिट्टी मिलाया हुआ था, तो ये कोकोपीट की मात्रा इसमें ज़्यादा है और ये Vermicompost है। देखिए ये चीज़ें हो गया। अब उसके बाद एक करना क्या है कि इसमें दोस्तों आप चाहें तो रेत आपको मिलाना है। दोस्तों रेत इसलिए क्योंकि जो कोकोपीट है ना दोस्तों, कोकोपीट ये मिट्टी की जो ड्रेनेज सिस्टम है ये स्ट्रांग बनाता है। लेकिन दोस्तों रेत इसको हम मिक्स कर लेते हैं। तो इसको नोट कर लीजिए जो हमने हमने बनाया है, चालीस परसेंट हमने मिट्टी ले रखा है, तीस परसेंट हमने ले रखा है कंपोस्ट, और उसके बाद ट्वेंटी परसेंट इसमें आप ले लीजिए कोकोपीट, या कोकोपीट के अलावा अगर कोकोपीट नहीं जाते हैं तो इसकी मात्रा को आप बढ़ा लीजिए, इसको थर्टी परसेंट कर दीजिए, या इसको भी आप इसमें मिक्स कर सकते हैं दस परसेंट। ये, ये दोस्तों आप आगे दस परसेंट दस परसेंट करके इस तरीके से आप इसको मिक्स कर सकते हैं, आप मिक्स कर लीजिएगा। देखिए ये मैंने इसको मिक्स कर दिया। अब उसके बाद इस करना क्या है, इसमें दोस्तों होता क्या है ना कि कुछ और ज़रूरी चीज़ें इसमें आपको मिलाना बहुत ज़रूरी होता है। खासतौर से देखिए जब मिट्टी की जहाँ बात आती है ना तो वहाँ पे आपको नीम खली बहुत ज़रूरी होता है मिलाना, और नीम खली दोस्तों नहीं मिलाएंगे तो बाद में कभी-कभी दिक्कत आ सकती है। तो देखिए इसमें हम ले लेते हैं नीम खली, एक गमले के लिए बना रहे हैं तो ये एक मुट्ठी ये नीम खली ये बिल्कुल ये, ये पर्याप्त है। और उसके बाद दूसरे नंबर पर आपको क्या लेना है दोस्तों, अगर फ्रूट वाले पौधे के लिए मिट्टी आप तैयार कर रहे हैं ना तो ये बोन मिल हार्न मिल ज़रूर मिलाया करिए। ये देखिए अगर ये कोई नहीं चाहता इसको मिलाना तो इसके बदले में रॉक फॉस्फेट आता है, स्टोन डस्ट आता है, ये ज़रूर आप इसमें यूज क्या करिए। उसके बाद इसमें दोस्तों एक बात और आती है फंगिसाइड मिलाने की। दोस्तों फंगिसाइड के नाम पे आप चाहे तो मार्केट में कोई भी फंगिसाइड यूज कर सकते हैं। हम दोस्तों इसमें लेते हैं ट्राइकोडर्मा, कितना लेना दोस्तों, एक चम्मच। अब देखिए ये मेरा पोटिंग मिक्स बन के ये, ये रेडी हो गया। इसको अच्छे तरीके से इसको कर देते हैं हम मिक्स। अब दोस्तों बात आती है ना कि देखिए इसको किस साइज के गमले में आपको लगाना चाहिए। तो मैं आपको बता दूं कि अगर देखिए छोटा पौधा है ना तो ये 10 इंच के गमले में लग सकता है, लेकिन दोस्तों होता क्या है कभी-कभी इसका जो रूट वाल होता है ना, देखिए खास तौर से इसका रूट वाल आपको दिखा दें तो इसका रूट वाल दोस्तों थोड़ा सा बड़ा है, आप देख सकते हैं। तो 10 इंच के दोस्तों गमले में से बढ़िया है कि आप 12 इंच के गमला इसके लिए चयन करें तो बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि रूट वाल उसके लिए दोस्तों 12 इंच के लिए बिल्कुल पर्याप्त है। तो देखिए हम 12 इंच के गमला यहाँ पे ले रखे हैं, ये देख सकते हैं 12 इंच गमला है और इसमें हम मिट्टी को भर देते हैं। देखिए हम मिट्टी को भर दिए और उसके बाद थोड़ा सा इसको डाल के इसको चेक कर लीजिए कि कितना दोस्तों ये ऊपर तक आ रहा है। देखिए दोस्तों ये इसकी साइज बिल्कुल पर्याप्त है, ठीक है, बढ़िया है। क्योंकि दोस्तों होता क्या है ना कि जब भी गमले में लगाते कोई पौधा तो थोड़ा सा दोस्तों खाली रखते हैं तो बढ़िया रहता है उसके लिए। और इसको मिट्टी से ऊपर से हम ये, ये डाल देते हैं। देखिए थोड़ी सी मिट्टी दोस्तों, हल्की सी थोड़ी सी मिट्टी और कम हो गई है, इसको हम बाद में डाल देंगे। देखिए मिट्टी डालने के बाद इस तरीके से आप हल अगल बगल से अब इसी ठुकाई कर दें ताकि मिट्टी पूरा जाके नीचे ये, ये बैठ जाएगा। देखिए इस तरीके से जब ये बैठ जाएगा दोस्तों थोड़ी सी मिट्टी इसमें हम और डाल देंगे बाद में, और इस, इसमें हम डाल देते हैं ये पानी।
तो आप ये पौधा लगा के इस तरीके से रेडी कर दीजिए। उसके बाद आपको हम बताते हैं सीक्रेट लगाने के, तो आप किसी भी महीने में, साल भर किसी भी महीने में लगा सकते हैं मौसमी के पौधा, माल्टा का पौधा, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर खास तौर से अक्टूबर नवंबर में लगा रहे हैं तो ठंडी के मौसम दोस्तों इसके लिए डोरमेंसी की अवस्था है। क्योंकि होता क्या है ना कि जैसे ठंडी बीतती है, ठंडी ठंडी जाने लगती है, उस उस हिसाब से ये इसका पौधा की ग्रोथ दिखाना शुरू करता है। तो एक बात आपको नोट कर लेना है कि अगर अक्टूबर या नवंबर में हम पौधा लगा रहे हैं दोस्तों, स्ट्रांग पोटिंग मिक्स के बाद ठंडी बीतने तक दोस्तों ये कोई भी उसमें फर्टिलाइजर का आपको यूज नहीं करना है, ध्यान दें, पौधा मर भी सकता है। इसको आप नोट कर लीजिए। होता क्या है कि अक्टूबर में हम लगा दिए पौधा तो एक महीना बाद, डेढ़ महीना बाद लगते हैं लोग उसमें देने फर्टिलाइजर। ठंडी के मौसम में बिल्कुल फर्टिलाइजर ना दें, चल के फर्टिलाइजर दीजिएगा आप उसमें फरवरी के, फरवरी में दीजिए फर्टिलाइजर, क्योंकि फरवरी और मार्च में इसमें फ्लावरिंग आना शुरू होता है। एक बात और नोट कर लीजिए, देखिए ये छोटा सा पौधा है जो आप देख रहे हैं ना, ये छोटा सा पौधा है और छोटे से पौधे में दोस्तों होता क्या है ना कि इसमें, इसमें भरपूर ये फ्लावरिंग आएगी फरवरी और मार्च के महीने में। तो उसमें करना क्या है, अगर थोड़ी सी दोस्तों एक चीज काम ये कर सकते हैं कि इसमें से जो फ्लावरिंग जैसे आती है फ्लावरिंग को रिमूव कर दीजिएगा और उसके बाद दोस्तों अगली बार जब इसमें फ्लावरिंग आएगा तो छोड़ दीजिएगा, क्योंकि ऐसे ये होता है ना कि पौधा कुछ और मेच्योर हो जाएगा। जैसे ये जो पौधा है ये देख रहे हैं ना, इस पर दोस्तों कितना हो भी फ्लावरिंग आए कोई टेंशन नहीं है। अब ये फ्लावरिंग आएगा तो बस इसको सपोर्ट आपको करना होगा। जैसे फ्रूटिंग आएगा तो आप ये देख रहे हैं ना कुछ इस तरह के जो फल होता है इसको आपको सपोर्ट देना पड़ेगा, क्योंकि देखिए अभी फल की साइज जो छोटा है, जब थोड़ा सा और तो जब ये बड़ा होगा ना तो, तो और ये झुक जाएगा। तो इसमें आपको फल के लिए सपोर्ट करना पड़ेगा और इसमें, इसमें आपको पौधे को मेच्योर बनाने के लिए ये फ्लावरिंग आपको रिमूव करना पड़ेगा। उसके बाद एक बात आपको हम बताएं, बहुत इंपॉर्टेंट नोट कर लीजिए। कभी कभी दोस्तों फ्रूटिंग वाले अक्सर पौधे में ये होता है, फ्रूटिंग का कोई भी पौधा अगर मेच्योर पौधा आप लगा रहे हैं या अनमेच्योर भी पौधा लगा रहे हैं तो एक काम आप जरूर किया करिए। वो क्या करना है, ये आप देख रहे हैं ये बोडो मिक्सचर है, मैंने ले रखा है। दोस्तों आप जानते हैं बोडो मिक्सचर कैसे बनाते हैं ना, नहीं तो आई बटन पर लिंक है, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों होता क्या है ना कि इस बोडो मिक्सचर को ले, ले लेने के बाद करते क्या दोस्तों, इस तरीके से पूरा इस पर लेप लगाते हैं। दोस्तों ये लेप क्यों लगाते हैं, कभी दोस्तों होता है ना इन्फेक्शन फैल जाता है, और दोस्तों जब इन्फेक्शन फैलता है ना तो पौधा दोस्तों आपका सूख जाता है और आपको पता भी नहीं चलता है। तो कुछ इस तरीके से अच्छे तरीके से आप दोस्तों ब्रश का इस्तेमाल करिएगा, हाथों का इस्तेमाल ना करिएगा, क्योंकि इसमें जो कॉपर सल्फेट होता है ना दोस्तों वो नुक्स-, नुकसान करता है। ये आपको ध्यान दें, कभी किसी किसी बॉडी को वो सूट नहीं करता है। तो कुछ इस तरीके से देखिए इस पर लगा के आप इसे जो जितने उसकी जितना बड़ा स्टेम होगा उतने बड़े स्टेम पे आप उसको लगा सकते हैं। जैसे इसमें क्या है कि अब देखिए इसमें जो है ना, देखिए यहाँ से आप शुरू करिएगा पूरा ये यहाँ तक इस तरीके से हम स्टेम में इसमें ये लगा देंगे।
दोस्तों ऐसा क्या होता है ना कि इसका इन्फेक्शन ये इसमें नहीं लगता है, ये आपको ध्यान रहे। तो ये काम आप इसमें ज़रूर करिएगा। ऐसा क्या है कि ऐसे आपका पौधा बिल्कुल सेफ रहेगा, लोगों को लगेगा कि नहीं ये एक्स्ट्रा वर्क है। दोस्तों अगर फ्रूटिंग प्लांट आप गमलों में लगाना चाहते हैं ना तो कुछ ये एक्स्ट्रा वर्क आपको ये करना पड़ेगा और ये बहुत ज़रूरी है। नहीं तो कभी-कभी होता है क्या, जब पौधा मर जाता है तो दोस्तों महंगे से महंगे पौधा आप ऑनलाइन मंगाते हैं और ये जानते हैं कि ऑनलाइन कितना मेहनत से आता है, और ये जब पौधा मर जाता है तो बहुत दोस्तों तकलीफ़ होती है। देखिए इस तरीके से आपको इसको लगा देना। दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा होगा ना तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब आप जरूर करिएगा। इसमें जो सीक्रेट था ये यही सीक्रेट था और इसको आप ध्यान से फ्रूट वाले पौधे में, चाहे आम लगा रहे हैं, अमरूद लगा रहे हैं, मौसमी लगा रहे हैं, माल्टा लगा रहे हैं, जो भी लगा रहे हैं, इसे आप ज़रूर लगाया करिए, क्योंकि इसका राज आपको पता चलेगा कब, जब पौधा आपका जल्दी से दोस्तों ग्रो करेगा और उसमें फ्रूटिंग आना शुरू होगा। दोस्तों फेसबुक देख रहे हैं तो फेसबुक पेज को भी आप फॉलो कर दीजिएगा। मिलते हैं हम न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ। धन्यवाद।